नमस्कार दोस्तों, इस डिस्कशन में हम 27 दिसंबर 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करेंगे। पीडीएफ आप इसकी टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और Link इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। तो चलो अब आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में शीर्ष राज्य कौन सा है? बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। अब आप ध्यान से सुनिएगा, हमारे जो होम मिनिस्टर हैं, नाम क्या है? अमित शाह। इन्होंने गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 को जारी किया है। अब इसमें जो पहला स्थान प्राप्त हुआ है ये हुआ है गुजरात को। पहले पे गुजरात है, दूसरे पर कौन सा है? दूसरे पे महाराष्ट्र और तीसरे पे है गोवा। आप ये भी याद रखिएगा कि गुड गवर्नेंस डे ये हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है। कब? 25 दिसंबर को, क्योंकि क्वेश्चन कभी-कभी यहां से भी पूछा जा सकता है, तो याद रखेगा पहले पे गुजरात, दूसरे पे महाराष्ट्र, तीसरे पे गोवा। तो ये ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शनों की। राजस्थान, राजस्थान की सरकार ने चिरंजीवी योजना इसको स्टार्ट किया। हरियाणा सरकार ने प्राणवायु देवता पेंशन योजना इसको स्टार्ट किया। महाराष्ट्र सरकार ने जेल पर्यटन इसको स्टार्ट किया। अब बात हुई है यहाँ पे गुजरात की, तो गुजरात की लोकेशन देखिए आप, ये है गुजरात, ये देखिए आप। आसपास के राज्यों की बात करें तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तीन राज्यों के साथ बाउंड्री शेयर होती है। और गुजरात की जो बाउंड्री है ये पाकिस्तान के साथ भी इंटरनेशनल बाउंड्री बनाती है। ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। ये बेसिक इंफॉर्मेशन है गुजरात की। गांधीनगर राजधानी है। 1 मई 1960 को फॉर्मेशन हुई थी गुजरात की। टोटल भारत के 9 राज्यों की सीमा समुद्र के साथ रखती है, जिनमें से सबसे ज्यादा बाउंड्री गुजरात शेयर करता है, इसलिए इसकी लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है। भूपेंद्र भाई पटेल मुख्यमंत्री हैं, आचार्य देवव्रत राज्यपाल हैं। 33 जिले हैं, लोकसभा की 26 सीट, राज्यसभा की 11, विधानसभा की 182 सीटें हैं। अहमदाबाद में इसकी हाईकोर्ट है, जहां के मुख्य न्यायाधीश हैं अरविंद कुमार। अब कुछ इंपोर्टेंट नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं। गिर नेशनल पार्क, जिसे लैंड ऑफ एशियाटिक लायंस भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि पूरे भारत में एशियाटिक लायंस ये सिर्फ गुजरात में देखने को मिलेंगे, और गुजरात में भी कहां पर? इसी गिर नेशनल पार्क में, इसलिए इसे लैंड ऑफ एशियाटिक लायंस कहा जाता है। Kutch desert wildlife sanctuary, Vansda national park, Indian wild ass sanctuary, Marine national park, Narayan Sarovar sanctuary, Barda hills wildlife sanctuary, Nal Sarovar bird sanctuary, Bhavnagar blackbuck national park. अब लेक की बात करते हैं। सूरसागर लेक, थोल लेक और गोमती लेक, तीनों लेक गुजरात में है। सरदार सरोवर डैम ये नर्मदा रिवर के किनारे है। कमलेश्वर डैम ये हिरन रिवर के किनारे है। दंतीवाड़ा डैम ये बानस रिवर के किनारे है और कड़ाना डैम ये माही रिवर के किनारे है। तो ये थी गुजरात की बेसिक इंफॉर्मेशन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
किस देश ने 2021 में तुर्कमेनिस्तान से प्राकृतिक गैस की खरीद बढ़ा दी है? तो ये किसने बढ़ाई है? रूस ने, यानी रशिया। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। जर्मनी की बात करें, देखो जर्मनी की जो कैपिटल है ये क्या है? बर्लिन। बर्लिन इसकी कैपिटल है। फिनलैंड की जो कैपिटल है, फिनलैंड की कैपिटल है हेलसिंकी, और फिनलैंड को झीलों का देश भी कहा जाता है। फ्रांस की जो कैपिटल है, फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। अब आप एक फैक्ट और याद रखिएगा, बर्लिन, हर ये जर्मनी, फिनलैंड और फ्रांस, इनकी कॉमन करेंसी है, मतलब एक ही करेंसी है, यूरो। मतलब करेंसी जो है तीनों देशों में सेम है। ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। अब बात रशिया की हुई है तो लोकेशन देखिए आप, ये रशिया है, मॉस्को जो है ये इसकी कैपिटल है और ये लार्जेस्ट सिटी भी है। रशियन रूबल करेंसी है, व्लादिमीर पुतिन राष्ट्रपति हैं, मिखाइल मिशुस्तिन ये प्रधानमंत्री हैं। नीचे ये मंगोलिया है, ये चाइना है। मंगोलिया और चाइना के बॉर्डर पे एक डेजर्ट भी है जिसे गोबी डेजर्ट नाम से जाना जाता है। ये फैक्ट काफी बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। थर्ड क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में भारतीय मूल के किस न्यायाधीश को सर्वोच्च न्यायिक पीठ में नियुक्त किया गया है? तो नरेंद्रन जोडी कोलपन, बी ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, अमित खरे। अमित खरे को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सलाहकार यानी एडवाइजर अपॉइंट किया गया है। विवेक गोगिया, इनका नाम भी न्यू-, न्यूज में था। विवेक गोगिया, इनको एनसीआरबी का डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है और विवेक जोहरी इनको सीबीआईसी का चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है। तो थर्ड क्वेश्चन का बी आंसर सही है, नरेंद्रम जोडी कोलपन। फोर्थ क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत एक नया एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र शुरू किया है? तो ये किसने किया है? हरियाणा सरकार ने। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। बात करें दूसरे ऑप्शन की, उत्तराखंड। उत्तराखंड में मतलब उत्तराखंड भारत का पहला राज्य बन गया है जिसने अर्थक्वेक अलर्ट ऐप इसको लॉन्च किया है। असम सरकार ने मैत्री योजना को स्टार्ट किया। छत्तीसगढ़ सरकार ने महतारी दुलार योजना को स्टार्ट किया। अब बात हरियाणा की हुई है। हरियाणा की पहले आप लोकेशन देखिए, ये है हरियाणा की लोकेशन, ठीक है, ये देख लिया आपने। अब बेसिक इन्फॉर्मेशन कवर करते हैं। मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री हैं, बंदारू दत्तात्रेय राज्यपाल हैं। चंडीगढ़ में इसकी कैपिटल है। 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को फॉर्मेशन हुई थी। 22 जिले हैं, लोकसभा की 10 सीट, राज्यसभा की 5, विधानसभा की 90 सीटें हैं। चंडीगढ़ में इसकी हाईकोर्ट है, जहां के मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा। हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, पंजाब, 5 राज्यों के साथ हरियाणा की जो बाउंड्री है ये शेयर होती है। आंचल ठाकुर का संबंध किस खेल से है? तो इनका जो संबंध है ये है स्कीइंग से। तो सी ऑप्शन ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, याद रखिएगा। फिफ्थ क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही आंसर है। किसने सीएम डैशबोर्ड तमिलनाडु 360 लॉन्च किया है? देखो इसको लॉन्च किया है तमिलनाडु की जो मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन।
बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। उद्देश्य क्या है इसको लॉन्च करने का? उद्देश्य है जो स्कीम्स हैं उनको मॉनिटर करना कि उनकी इम्प्लीमेंटेशन किस प्रकार से है, फंड एलोकेशन क्या है और नंबर ऑफ बेनिफिशरीज कौन कौन है। तो बी ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, एम के स्टालिन। किस राज्य की विधानसभा ने सर्वसम्मति से शक्ति आपराधिक कानून पारित किया है? तो ये महाराष्ट्र की विधानसभा ने किया है। सेवंथ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, महाराष्ट्र। तमिलनाडु से आप एक पॉइंट और याद रखिएगा, भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व ये कहाँ पर बनेगा? ये तमिलनाडु में बनेगा। किस राज्य सरकार ने मीनदम मंजपाई अभियान शुरू किया है? तो ये तमिलनाडु सरकार ने इस अभियान को स्टार्ट किया है। उद्देश्य क्या है? जो प्लास्टिक बैग्स हैं इनको एलिमिनेट करना, तो ये भी आप याद रखेगा। राजस्थान की बात करें, राजस्थान की सरकार ने घर घर औषधि योजना इसको भी स्टार्ट किया है। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है, तमिलनाडु। दिसंबर 2021 में जॉन डीडियन का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये लेखक थे, राइटर, यानी लेखक से इनका संबंध था। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफ I H दो हज़ार इक्कीस द्वारा जारी पुरुषों की रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो भारत इसमें तीसरे स्थान पर है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये कल के क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए थे। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के प्रत्येक पंजीकृत समाचार पत्र हॉकरों के लिए छह हजार रुपए की विशेष कोविड सहायता वितरित की? तो उड़ीसा इस क्वेश्चन का सही आंसर है। संजय कुमार मिश्रा को किस उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? उत्तराखंड इस क्वेश्चन का सही आंसर है। समाज सुधार अभियान को किस राज्य सरकार ने शुरू किया? तो बिहार इस क्वेश्चन का सही आंसर है। राष्ट्रीय सुशासन दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो ये 25 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो का निदेशक किसे नियुक्त किया गया? विवेक गोगिया इस क्वेश्चन का सही आंसर है। किस राज्य में सबसे लंबे पुल टी सेतु का उद्घाटन किया गया? तो उड़ीसा जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये आज के क्वेश्चन है जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने 24 दिसंबर 2021 को किस राज्य में चार दिवसीय कृषि प्रदर्शनी एग्रोविजन का उद्घाटन किया? सेकंड क्वेश्चन, किस राज्य में जल जीवन मिशन के तहत एक करोड़ रुपए से अधिक की पेयजल आपूर्ति योजनाओं को मंजूरी दी गई? थर्ड क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने चलो मोबाइल ऐप और चलो स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है? फोर्थ क्वेश्चन, 25 दिसंबर 2021 को पंडित मदन मोहन मालवीय की कौन सी जयंती मनाई गई? Fifth question, SAFF under 19 women championship 2021 का खिताब किस देश ने जीता है? छठा क्वेश्चन, खबरों में रहा सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट किस राज्य से संबंधित है? तो ये छह क्वेश्चन हैं जिनका आंसर आपको, ठीक है, इन छह क्वेश्चनों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। फिलहाल इस डिस्कशन को हम यहीं पर रोकते हैं। Thank you.